नमस्कार दोस्तों, मैं अरशद आपका स्वागत करता हूं। यदि आप उत्तर प्रदेश समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी अर्थात RO ARO 2016 या आने वाली नए वैकेंसी समीक्षा अधिकारी की तैयारी कर रहे हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ध्यान रहे बेल आइकन दबाना न भूलें, जिससे मेरे आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तद्भव तत्सम भाग-7। बगुला, बगुला एक जो है तद्भव शब्द है और बगुला का तत्सम क्या होता है? वक होता है, वक। अगला देखिए बरगद, बरगद जो है एक तद्भव शब्द है और बरगद का तत्सम क्या होता है? वट होता है। बछड़ा, बछड़ा क्या है? तद्भव है और बछड़ा का तत्सम क्या हो जाएगा? वत्स हो जाएगा। अगला पॉइंट देख लेते हैं। बानी, बानी क्या है? तद्भव शब्द है और बानी का तत्सम क्या होता है? बाणी होता है, बाणी। चलिए अगला पॉइंट देखिए। बैगन एक तद्भव शब्द है और बैगन का तत्सम क्या होता है? वातार्क। क्या हो जाता है? वातार्क हो जाता है। बिगाड़ एक तद्भव शब्द है और बिगाड़ का तत्सम क्या होता है? विकार होता है, विकार। अगला पॉइंट देखिए बीट, बीट क्या है? तद्भव शब्द है और बीट का तत्सम क्या होता है? विष्ठा, विष्ठा हो जाएगा। बुढ़ा एक तद्भव शब्द है और बुढ़ा का तत्सम क्या होता है? वृद्ध होता है। चलिए अगला पॉइंट देखिए बारात, बारात एक तद्भव शब्द है और बारात का तत्सम क्या होता है? वर यात्रा। क्या हो जाएगा? वर यात्रा। यहां देखिए बजरंग एक तद्भव शब्द है और बजरंग का तत्सम क्या होता है? वज्रांग। क्या हो जाएगा? वज्रांग हो जाएगा। चलिए बनिया तद्भव शब्द है और बनिया का तत्सम क्या होता है? वणिक। बनिया का तत्सम वणिक होता है। बाघ एक तद्भव शब्द है और बाघ का तत्सम व्याघ्र हो जाता है, व्याघ्र। बंदर एक तद्भव शब्द है और बंदर का तत्सम क्या होता है? बानर होता है, बानर। अगला पॉइंट देखिए बीस, बीस एक तद्भव शब्द है और बीस का तत्सम क्या हो जाएगा? विंशति हो जाएगा, विंशति। ब्याह, ब्याह क्या है? तद्भव शब्द है और ब्याह का तत्सम क्या होता है? विवाह होता है। अगला पॉइंट देखिए बीरबानी, बीरबानी एक तद्भव शब्द है और बीरबानी का तत्सम क्या होता है? वीर वर्णिनी, वीर वर्णिनी हो जाता है। बिच्छू एक तद्भव शब्द है और बिच्छू का तत्सम क्या होता है? तो बिच्छू का तत्सम हो जाएगा वृश्चिक हो जाएगा। अगला पॉइंट देखिए बहु, बहु क्या है? तद्भव शब्द है और बहु का तत्सम क्या होता है? बहु का तत्सम होता है वधु होता है। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं बीना, बीना क्या है? तद्भव है और बीना का तत्सम क्या हो जाएगा? तो वीणा हो जाएगा, वीणा। बीना का तत्सम वीणा।
बौना एक तद्भव शब्द है और बौना का तत्सम क्या होता है? वामन होता है, वामन। बूटी एक तद्भव शब्द है और बूटी का तत्सम क्या हो जाएगा? वृत्तिक हो जाएगा, वृत्तिक। अगला देखिए, बीधना, बिंधना, ये क्या है? बिंधना एक जो है आ, तद्भव शब्द है और इसका तत्सम क्या होता है? वेधन हो जाएगा। विंधना का तत्सम वेधन हो जाता है। अगला बीघा, बीघा एक तद्भव शब्द है और बीघा का तत्सम विग्रह होता है। बावला, बावला का तत्सम क्या हो जाएगा? तो बावला का तत्सम वातुल, बावला का तत्सम वातुल है। बूझना, बूझना का तत्सम क्या होता है? तो बूझना का तत्सम जो है बुध्यते होता, बुध्यते। बसेरा एक तद्भव शब्द है और बसेरा का तत्सम क्या हो जाएगा? वासगृह हो जाता है, वासगृह। बत्ती एक तद्भव शब्द है और बत्ती का तत्सम वर्तिका होता है। बत्ती का तत्सम क्या हो जाता है? वर्तिका होता है। अगला पॉइंट देखिए, बकरा एक तद्भव शब्द है और बकरा का तत्सम क्या होता है? वर्कर। बकरा का तत्सम वर्कर हो जाएगा। बोना, बोना एक तद्भव शब्द है और बोना का तत्सम वपन होता है, वपन। बेत क्या है? तो तद्भव शब्द है और बेत का तत्सम क्या होता है? वेत्र हो जाता है, वेत्र। अगला पॉइंट देखिए, बीच एक तद्भव शब्द है और बीच का तत्सम क्या होता है? वर्त्म। वर्त्म हो जाएगा, यहाँ देखिए आधा ता है और माँ के ऊपर रा भी है, तो बीच का क्या हो जाता है? वर्त्म हो जाता है। बिकना एक तद्भव शब्द है और बिकना का तत्सम विक्रयण, विक्रयण होता है। बाणी एक तद्भव शब्द है, बाणी का तत्सम क्या होता है? तो बाणी का तत्सम वाटिका होता है। अगला पॉइंट देखिए, बहेड़ा। बहेड़ा क्या है? एक तद्भव शब्द है और बहेड़ा का तत्सम क्या हो जाता है? विभीतिका। विभीतिका, बहेड़ा का तत्सम विभीतिका होता है। बढ़ई एक तद्भव शब्द है और बढ़ई का तत्सम क्या होता है? वीर्ध या वर्धिक। क्या हो जाएगा? वीर्ध या वर्धकी। तो बढ़ई का याद रखिएगा, दोनों में से जो है एक ही ऑप्शन में रहेगा, या तो वीर्ध रहेगा या तो वर्धकी रहेगा। चलिए बिजली देख लेते हैं। बिजली क्या है? तद्भव शब्द है और बिजली का तत्सम क्या होता है? विद्युत होता है, विद्युत। अगला देखिए, अगला जो है देखना है कि बिनती, बिनती जो है एक तद्भव शब्द है और बिनती का तत्सम क्या होता है? विनती। विनती क्या हो जाता है? विनती हो जाता है। अगला देख लेते हैं बखान। बखान एक तद्भव शब्द है और बखान का तत्सम क्या हो जाता है? व्याख्यान। व्याख्यान हो जाएगा। बांझ एक तद्भव शब्द है और बांझ का तत्सम क्या हो जाता है? वंध्या।
अगला देखिए, बात। बात एक तद्भव शब्द है और बात का तत्सम क्या होता है? वार्ता होता है, वार्ता। बरसना एक तद्भव शब्द है और बरसना का तत्सम क्या होता है? वर्षण। क्या हो जाता है? वर्षण हो जाता है। बुरा एक तद्भव शब्द है और बुरा का तत्सम विरूप होता है, विरूप। क्या हो जाता है? विरूप हो जाता है। अगला पॉइंट देखते हैं, बचन। बचन क्या है? बचन एक तद्भव शब्द है और वचन का तत्सम क्या होता है? वचन होता है, वचन। बाया एक तद्भव शब्द है और बाया का तत्सम क्या हो जाता है? वाम। अगला पॉइंट देख लेते हैं, बड़ा। बड़ा एक तद्भव शब्द है और बड़ा का तत्सम क्या होता है? तो बड़ा का तत्सम वृत्तक हो जाएगा, वृत्तक। बांका क्या है? एक तद्भव शब्द है और बांका का तत्सम क्या होता है? वक्र हो जाता है। बनारस एक तद्भव शब्द है और बनारस का तत्सम वाराणसी होता है। बनारस का तत्सम क्या हो जाएगा? वाराणसी हो जाएगा। अगला पॉइंट देख लेते हैं, भावर्ण से आने वाले कुछ महत्वपूर्ण तत्सम और तद्भव। देखिए, भागत क्या है भाई? भागत एक तद्भव शब्द है और भागत का तत्सम क्या होता है? भक्त हो जाता है। क्या हो जाता है? भक्त हो जाता है। भालू एक तद्भव शब्द है और भालू का तत्सम क्या होता है? भल्लुक, भल्लुक होता है। भस्म एक तद्भव शब्द है और भस्म का तत्सम भस्म हो जाएगा, भस्म। भाई का तत्सम क्या होगा? तो भाई का तत्सम भ्राता या भ्रातृ, भ्राता या भ्रातृ हो जाएगा। भतीजी का तत्सम शब्द क्या होगा? तो भतीजी का तत्सम हो जाता है भातृजा। क्या हो जाता है? भातृजा हो जाता है। भिखारी का तत्सम क्या होगा? तो भिखारी का तत्सम भिक्षुक या भिक्षाकारी। क्या हो जाता है? भिक्षुक या भिक्षाकारी हो जाता है। भेष, भेष एक तद्भव शब्द है और भेष का तत्सम वेश होता है, वेश। भाड़ा क्या है? एक तद्भव शब्द है और भाड़ा का तत्सम भाटक होता है, भाटक। भाला देखिए, भाला क्या है? तद्भव है और भाला का तत्सम क्या हो जाएगा? भद्रक हो जाएगा। भौरा का तत्सम क्या होता है? तो भौरा का तत्सम भ्रमर, क्या हो जाता है? भ्रमर हो जाता है। भांजा का तत्सम क्या होगा? भांजा का तत्सम भागिनीय, क्या हो जाता है? भागिनीय हो जाता है। भौजाई या भावज, भावजाई या भावज का तत्सम क्या होता है? तो भावजाई या भावज का तत्सम भ्रातृजाया, भ्रातृजाया होता है। भादो का तत्सम क्या होगा? भादो का तत्सम भाद्रपक्ष, क्या हो जाता है? भाद्रपक्ष हो जाता है। भीख का तत्सम क्या होगा? तो भीख का तत्सम भिक्षा। भाभी, भाभी का तत्सम क्या होगा? तो भाभी का तत्सम जो है भ्रातृ भार्या, भ्रातृ भार्या हो जाता है। अगला पॉइंट देखिए, भाण, भांड जो है ये भांड का तत्सम क्या होगा? तो भट्ट या भंड, भट्ट या भंड हो जाएगा। भांड का तत्सम भट्ट या भंड होता है। चलिए अगला देख लेते हैं, भट्ठी। भट्ठी एक तद्भव शब्द है और भट्ठी का तत्सम क्या होता है? भ्रष्टिका। क्या होता है? भ्राष्ट्रिका होता है। भट्ठी का भ्राष्ट्रिका हो जाएगा। भाव या भाव, भाव या भाव का तत्सम क्या होगा? तो भाव या भाव का तत्सम भ्रिकुटी, भ्रिकुटी होगा। भूषण, भूषण का तत्सम क्या होगा? तो भूषण का तत्सम जो है भूषण होता है। भूषण का तत्सम भूषण होता है। अगला देखिए भरोसा, भरोसा एक तद्भव शब्द है और भरोसा का तत्सम क्या होगा? परवश्यता। क्या हो जाता है? परवश्यता हो जाता है। अगला देखिए भूख एक तद्भव शब्द है और भूख का तत्सम क्या होता है? बुभुक्षा, बुभुक्षा होता है। भी, भी एक तद्भव शब्द है और भी का तत्सम क्या हो जाएगा? अपि हो जाएगा। भी का तत्सम अपि होता है। अगला देखते हैं भंडार। भंडार एक तद्भव शब्द है और भंडार का तत्सम क्या हो जाएगा? भांडागार। क्या हो जाता है? भांडागार हो जाता है। अगला देखिए भतीज। भतीज क्या है? भतीज एक तद्भव शब्द है और भतीज का तत्सम क्या होगा? भ्रातृव्य, भ्रातृव्य होता है। भुआल, भुआल क्या है? भुआल एक तद्भव शब्द है और भुआल का तत्सम क्या हो जाता है? भूपाल। क्या होता है? भूपाल हो जाता है। भूखा क्या है? भूखा एक तद्भव शब्द है और भूखा का तत्सम क्या हो जाएगा? तो बुभुक्षित, बुभुक्षित हो जाता है। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं। अगला भूषा। भूषा जो है एक तद्भव शब्द है और भूषा का तत्सम क्या होता है? बुश। क्या हो जाएगा? बुश हो जाएगा। देखिए भूखा का तत्सम क्या था? तो बुभुक्षित था, बुभुक्षित था। तो जो है ये सारे थोड़ा सा कठिन है लेकिन तब भी जो है इसको याद रखना है। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं। अगला पॉइंट है आ, भैंसा। भैंसा क्या है? भैंसा एक तद्भव शब्द है और भैंसा का तत्सम क्या हो जाएगा? भैंसा का तत्सम हो जाएगा महिषा। अगला देखते हैं भभूत। भभूत क्या है? तो भभूत एक तद्भव शब्द है और भभूत का तत्सम क्या होता है? विभूति। क्या हो जाता है? विभूति हो जाता है। अगला देखिए भीतर। भीतर एक तद्भव शब्द है और भीतर का तत्सम क्या होता है? अभियंतर होता है, अभियंतर होता है। भाप एक तद्भव शब्द है और भाप का तत्सम वाष्प हो जाएगा, वाष्प। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं। माँ वर्ण से आने वाले कुछ महत्वपूर्ण तद्भव और तत्सम, जैसे मगर। मगर एक तद्भव शब्द है और मगर का तत्सम क्या होता है? मकर होता है, मकर।
मकड़ी का तत्सम क्या होगा? मकड़ी का तत्सम होगा मरकटी, मरकटी हो जाएगा। अगला देखिए, मिर्च का तत्सम क्या होगा? तो मिर्च का तत्सम जो है मरीच होगा, मिर्च का तत्सम मरीच होता है। मैल का तत्सम क्या होता है? मैल का तत्सम मल, मैल का तत्सम मल होता है। मसहरी का तत्सम क्या है? तो मसहरी का तत्सम मशकहरी, यहां बड़ा सा रहेगा, मशकहरी हो जाएगा। मामा का तत्सम मातुल, मामा का तत्सम क्या है? तो मातुल है। मीत का तत्सम शब्द मित्र होता है, मीत का तत्सम मित्र हो जाता है। अगला देखिए, मुंह का तत्सम क्या होगा? तो मुख होगा, मुंह का तत्सम मुख होता है। मूखल, मूखल का तत्सम क्या होता है? तो मूसल, मूखल का तत्सम मूसल होता है, मूसल। चलिए अगला देख लेते हैं, मक्खी एक तद्भव शब्द है और मक्खी का तत्सम मछिका, मक्खी का तत्सम क्या होता है? तो मछिका होता है। अगला देखते हैं, मनिहार, मनिहार एक तद्भव शब्द है और मनिहार का तत्सम मणिकार, क्या हो जाता है? मणिकार होता है। मोर एक तद्भव शब्द है और मोर का तत्सम मयूर। अगला मार्ग, मार्ग एक तद्भव शब्द है, मार्ग का तत्सम मार्ग होता है। चलिए अगला देखते हैं महीना, महीना क्या है? महीना एक तद्भव शब्द है और महीना का तत्सम मास होता है, मास। चलिए अगला देखिए मिठाई, तद्भव है, मिठाई का तत्सम मिष्ठान, क्या हो जाता है? मिष्टान्न हो जाता है, यहाँ ठा नहीं टा है, मिष्ठान। चलिए मौत का तत्सम क्या होगा? तो मौत का तत्सम मृत्यु होता है। मिट्टी का तत्सम मृत्तिका, मिट्टी का तत्सम मृत्तिका होता है। अगला पॉइंट देख लेते हैं, मरघट, मरघट एक तद्भव शब्द है और मरघट का तत्सम क्या हो जाता है? तो मृतघट होता है, मृतघट। मेह एक तद्भव शब्द है, मेह का तत्सम मेघ, मेह का तत्सम जो है मेघ होता है। मुट्ठी एक तद्भव शब्द है और मुट्ठी का तत्सम क्या हो जाएगा? मुष्टि, मुष्टि हो जाएगा। माला क्या है? माला तद्भव है और माला का तत्सम जो है मानिक। अगला देखिए, मूंग एक तद्भव शब्द है और मूंग का तत्सम क्या होता है? मुद्दग होता है, मुद्दग। मूंग का तत्सम मुद्दग हो जाएगा। मदारी एक तद्भव शब्द है और मदारी का तत्सम क्या होता है? तो मंत्रकारी। महुआ का तत्सम क्या है? महुआ का तत्सम जो है मधुक है, मधुक। महुआ का तत्सम मधुक। महुआ एक तद्भव शब्द है और महुआ का तत्सम क्या हो जाएगा? मधुक हो जाएगा, मधुक। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं। अगला पॉइंट है मक्खन। मक्खन का तत्सम क्या होगा? तो मक्खन का तत्सम जो है मृच्छड़ होता है, मृच्छड़।
अगला देख लेते हैं। अगला है मोती। मोती एक तद्भव शब्द है और मोती का तत्सम क्या होता है? मौक्तिक। क्या होता है? मौक्तिक होता है। मोल एक तद्भव शब्द है, मोल। मोल का तत्सम क्या होगा? तो मूल्य। मोल का तत्सम मूल्य हो जाएगा, मूल्य। अगला देखिए, माथा। माथा क्या है? तद्भव है। और माथा का तत्सम क्या होता है? मस्तक होता है, मस्तक। अगला देखिए, मेढक। मेढक एक तद्भव शब्द है और मेढक का तत्सम क्या हो जाएगा? मेढक का तत्सम जो है मंडूक हो जाएगा, मंडूक। अगला देख लेते हैं मुखिया। मुखिया क्या है? मुखिया एक तद्भव शब्द है और मुखिया का तत्सम क्या हो जाता है? मुख्य होता है। महावत क्या है? महावत एक तद्भव शब्द है और महावत का तत्सम महापात्र, महापात्र हो जाएगा। माँ, माता या माई, इन तीनों का जो है तत्सम क्या हो जाएगा? तो तीनों का तत्सम होता है मात्र होता है, मात्र। मौर, मौर एक जो है तद्भव शब्द है और मौर का तत्सम क्या होता है? मुकुट। मौर का तत्सम मुकुट होता है। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं, मानुष। मानुष एक तद्भव शब्द है और मानुष का तत्सम क्या होता है? मनुष्य या मानुष। यहाँ देखिए षटकोण वाला सा है तो समझिएगा, मनुष्य का जो है मनुष्य एक तत्सम है और मानुष क्या है? तद्भव है। तो मानुष का तत्सम मनुष्य या मानुष। चलिए अगला देख लेते हैं, मौसी। मौसी क्या है? तद्भव शब्द है और मौसी का तत्सम क्या होता है? मौसी का तत्सम जो है मातृश्वसा। क्या होता है? मातृश्वसा होता है। मरम। मरम एक तद्भव शब्द है और मरम का तत्सम क्या होगा? मर्म हो जाएगा, मर्म। मुझे, मुझे क्या है? तो मुझे एक तद्भव शब्द है। मुझे का तत्सम क्या होता है? मह्यम। मरना का तत्सम क्या होगा? मरना का तत्सम मरण होता है। चलिए अगला देख लेते हैं, मांगना। मांगना का तत्सम क्या हो जाता है? तो मांगना का तत्सम जो है मार्गड़, मार्गड़ हो जाएगा। मे, मे एक तद्भव शब्द है और मे का तत्सम क्या होता है? मध्य, मध्य हो जाता है। मूछ का तत्सम क्या होगा? तो मूछ का तत्सम जो है आ, शमश्रु, शमश्रु होता है। अगला देख लेते हैं, मुदरी। मुदरी एक तद्भव शब्द है और मुदरी का तत्सम क्या होता है? मुद्रिका। मुदरी का तत्सम मुद्रिका होता है। मछली का तत्सम क्या होगा? तो मत्स्य हो जाएगा। मछली का तत्सम मत्स्य होता है। मीठा का तत्सम मिष्ठ। मीठा का क्या होता है? मिष्ठ होता है।
मढ़ना का तत्सम क्या होगा? तो मढ़ना का तत्सम मंडन होता है। मढ़ना का तत्सम मंडन। मूड़ का तत्सम मुंड, मूड़ का तत्सम मुंड हो जाएगा। महंगा का तत्सम महार्घ, क्या होता है? महार्घ होता है। मंडुआ का तत्सम मंडप होता है। मसान का तत्सम शब्द शमशान, क्या हो जाएगा? मसान का शमशान हो जाएगा। चलिए अगला देख लेते हैं। रा वर्ण से आने वाले कुछ महत्वपूर्ण तद्भव और तत्सम है, जैसे राखी। राखी का तत्सम रक्षा या रक्षिका। राखी का तत्सम क्या होता है? रक्षा या रक्षिका होता है। चलिए, राजपूत का तत्सम राजपुत्र होता है। रात का तत्सम क्या है? तो रात का तत्सम रात्रि है। रीता का तत्सम रिक्त, रीता का तत्सम रिक्त होता है। रूठा का तत्सम क्या है? रुष्ट है। रूठा का तत्सम रुष्ट होता है। रैन का तत्सम क्या हो जाएगा? तो रैन का तत्सम रजनी, रैन का तत्सम रजनी होता है। रत्ती का तत्सम क्या है? तो रक्तिका, रत्ती का तत्सम रक्तिका है। रोगी का तत्सम शब्द क्या हो? तो रुग्ण होता है। रोगी का तत्सम रुग्ण होता है। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं। रस्सी एक तद्भव शब्द है और रस्सी का तत्सम क्या होता है? रज्जु। रस्सी का तत्सम रज्जु होता है। रानी एक तद्भव शब्द है और रानी का तत्सम क्या हो जाएगा? रागी। रानी का तत्सम रागी हो जाएगा। रास एक तद्भव शब्द है और रास का तत्सम राशि होता है। रोना एक तद्भव शब्द है। रोना का तत्सम क्या होता है? रुदन या रोदन। रुदन या रोदन होता है। रोआ, रोआ एक तद्भव शब्द है और रोमा का तत्सम रोम होता है। अगला पॉइंट देखते हैं, रखना का तत्सम क्या होगा? तो रखना का तत्सम रक्षण होता है। रखना का तत्सम रक्षण। रूखा का तत्सम क्या होगा? तो रूखा का तत्सम रूछ होता है, रूछ। रसोई का तत्सम शब्द रसवती। रसोई का तत्सम क्या है? रसवती, रसवती। चलिए अगला देख लेते हैं। रीठा एक तद्भव शब्द है और रीठा का तत्सम क्या होगा? तो अरिष्ट। क्या होता है? अरिष्ट होता है। रीठा एक तद्भव शब्द है और रीठा का तत्सम क्या हो जाएगा? अरिष्ट हो जाएगा। अगला देखिए ऋतु। ऋतु क्या है? एक तद्भव शब्द है और ऋतु का तत्सम क्या होता है? ऋतु होता है, ऋतु। अगला देखिए रीछ एक तद्भव शब्द है और रीछ का तत्सम क्या होता है? रीछ। क्या होता है? रीछ। और यह छतरी वाला छा है, यहाँ री है और यहाँ छतरी वाला था, तो दोनों में अंतर है भाई, ये रीछ था, ये रीछ है, ठीक है ना। चलिए अगला देखिए, रूख एक तद्भव शब्द है और रूख का तत्सम क्या होता है? वृक्ष होता है। रूख का तत्सम शब्द वृक्ष हो जाएगा, वृक्ष। ला वर्ण से आने वाले कुछ महत्वपूर्ण तद्भव और तत्सम है, जैसे लाख। लाख एक तद्भव शब्द है और लाख का तत्सम क्या होता है? लक्ष होता है। लाख का तत्सम लक्ष्य हो जाएगा। लक्ष्मण, लक्ष्मण एक तद्भव शब्द है और लक्ष्मण का तत्सम क्या होता है? लक्ष्मण।
ये तो खैर आप जानते होंगे, ये बच्चों वाला था। अगला देखिए, लोन या नोन, लोन या नोन ये जो है एक तद्भव शब्द है और लोन या नोन का तत्सम क्या होता है? लवण। चलिए अगला देखिए, लक्षण। लक्षण जो है एक तद्भव शब्द है और लक्षण का तत्सम क्या होता है? लक्षण होता है, लक्षण। लौंग एक जो है तद्भव शब्द है और लौंग का जो है तत्सम क्या होता है? लवंग होता है, लवंग। लुनाई तद्भव है, लुनाई का तत्सम क्या होता है? लवणता, लवणता हो जाएगा। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं। लीपना, लीपना एक तद्भव शब्द है और लीपना का तत्सम लेपन होता है, लेपन। लोहा का तत्सम क्या होगा? तो लोहा का तत्सम शब्द लौह होता है, लोहा का तत्सम लौह हो जाएगा। लीख एक तद्भव शब्द है और लीख का तत्सम क्या होता है? लिछा होता है, लिछा, छतरी वाला छा है तो लीख का तत्सम क्या हो जाएगा? लिछा हो जाएगा। लकड़ी का तत्सम क्या होगा? लकड़ी का, तो लकड़ी का तत्सम शब्द होगा लगुड़, लकड़ी का तत्सम लगुड़ हो जाएगा। लंगड़ा एक तद्भव शब्द है और लंगड़ा का जो है तत्सम क्या होगा? लंग, लंगड़ा का तत्सम लंग हो जाएगा। लोढ़ा एक तद्भव शब्द है और लोढ़ा का तत्सम क्या होता है? लिष्ट होता है, लिष्ट। लोयन का तत्सम क्या होगा? तो लोयन का तत्सम लोचन हो जाएगा, लोयन का जो है तत्सम शब्द लोचन हो जाएगा। अगला देखिए, लोमड़ी एक तद्भव शब्द है और लोमड़ी का तत्सम क्या होता है? लोमश, लोमड़ी का तत्सम लोमस हो जाएगा। लुहार या लोहार, लुहार या लोहार एक तद्भव शब्द है और लुहार या लोहार का तत्सम क्या होता है? लौहकार होता है, लौहकार एक तत्सम शब्द है। लाज का तत्सम क्या होता है? लज्जा, लाज का तत्सम शब्द लज्जा होता है। लंगोट का तत्सम क्या होगा? तो लिंगपट्ट, लंगोट का जो है तत्सम क्या हो जाएगा? लिंगपट्ट हो जाएगा। लहसुन का तत्सम क्या होता है? तो लहसुन का तत्सम शब्द जो है लहसुन होता है, लहसुन का तत्सम लहसुन हो जाता है। लेई एक तद्भव शब्द है और लेई का तत्सम क्या होता है? लेपिका, लेई का जो है तत्सम शब्द लेपिका हो जाता है। इसके अलावा लीलार एक तद्भव शब्द है, लीलार का तत्सम क्या होता है? तो लीलार का तत्सम ललाट होता है, लीलार का तत्सम जो है ललाट हो जाता है। चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। अगला पॉइंट है लोभी एक तद्भव शब्द है और लोभी का तत्सम क्या होगा? लुब्ध हो जाएगा, लोभी का तत्सम लुब्ध होता है। लांघना एक तद्भव शब्द है और लांघना का जो है तत्सम क्या हो जाएगा? लंघन हो जाएगा, लंघन। लक्ष्मी तद्भव शब्द है और लक्ष्मी का तत्सम क्या होगा? लक्ष्मी हो जाएगा।
लाठी का तत्सम क्या होगा? तो लाठी का तत्सम शब्द जो है यष्टि होता है। लाठी का तत्सम यष्टि हो जाता है। लखपति एक तद्भव शब्द है और लखपति का जो है तत्सम क्या होता है? लक्षपति। लखपति का तत्सम लक्षपति हो जाएगा। लटकना का तत्सम क्या होता है? लटन। लटकना का तत्सम लटन होता है। लिपटना का तत्सम क्या होगा? तो लिपटना का तत्सम लिप्त हो जाएगा। लप, लिपटना जो है एक तद्भव शब्द है और लिपटना का जो है तत्सम क्या होगा? लिप्त हो जाएगा। लोथ एक तद्भव शब्द है, लोथ, और लोथ का तत्सम क्या होगा? लोष्ट हो जाएगा। लोथ का तत्सम शब्द लोष्ट होता है। वा वर्ण से आने वाले कुछ महत्वपूर्ण तद्भव और तत्सम जो है देखते हैं, जैसे वरण। वरण एक तद्भव शब्द है, वरण, और वरण का जो है तत्सम क्या होता है? वर्ण हो जाता है। विछोह एक तद्भव शब्द है और विछोह का तत्सम क्या होगा? विक्षोभ होगा, विक्षोभ है। अगला देखिए, शक्कर। शक्कर क्या है? शक्कर तद्भव शब्द है और शक्कर का जो है तत्सम क्या होता है? शर्करा। शक्कर का तत्सम शब्द शर्करा हो जाएगा। शीशम एक तद्भव शब्द है और शीशम का तत्सम क्या होता है? सिंसपा होता है, सिंसपा। चलिए अगला देखिए, सूंड। सूंड क्या है? तद्भव है और सूंड का तत्सम क्या होता है? सुंडा। सूंड का जो है तत्सम सुंडा हो जाएगा। श्राप एक तद्भव शब्द है और श्राप का तत्सम क्या होता है? साप होता है, शाप। श्राप तद्भव और शाप तत्सम। शिष्य, शिष्य क्या है? तद्भव है और ये शिष्य, शिष्य लिखा हुआ, बड़ा सा यहाँ लिखा हुआ, यहाँ भी बड़ा सा, लेकिन यहाँ देखिए छोटा सा, आधा छोटा सा है, यहाँ जो है षटकोण वाला है। तो हालांकि ये बच्चों वाला है, इसको जो आप कभी गलत नहीं करेंगे। ये शिष्य है और ये शिष्य है। चलिए अगला देखिए, छोटा सा से, छोटे सा वर्ण से आने वाले कुछ महत्वपूर्ण तद्भव और तत्सम देख लेते हैं। जैसे सेंध। सेंध एक तद्भव शब्द है और सेंध का जो है तत्सम संधि होगा। सात का तत्सम सप्त होता है। सात का तत्सम क्या होता है? सप्त होता है। सांप का तत्सम क्या होगा? सर्प। सरसों का तत्सम क्या होगा? तो सरसों का तत्सम जो है सरसप होगा, सरसप। सपना का तत्सम क्या हो जाता है? तो सपना का तत्सम शब्द स्वप्न होता है। सपना का तत्सम स्वप्न हो जाएगा। सुनार का तत्सम स्वर्णकार। सुनार का जो है तत्सम शब्द स्वर्णकार हो जाएगा। साखी, साखी का तत्सम क्या होगा? तो साखी का तत्सम जो है साक्षी होगा। क्या हो जाएगा? साक्षी हो जाएगा। इसके अलावा सच एक तद्भव शब्द है और सच का तत्सम सत्य होता है। सच का जो है तत्सम क्या होता है? सत्य होता है। सतसई का तत्सम क्या होता है? सतसई का तत्सम शब्द सप्तशती होता है, सप्तशती। चलिए अगला देखिए, सौत का तत्सम, सौत का तत्सम शब्द सपत्नी हो जाएगा, सपत्नी। सजन या साजन, सजन या साजन का तत्सम क्या होता है? स्वजन होता है। स्वजन एक तत्सम है और साजन या सजन तद्भव है।
सोना का तत्सम क्या होगा? तो सोना का तत्सम स्वर्ण हो जाएगा। सोना का तत्सम स्वर्ण हो जाता है। सरवर का जो है तत्सम क्या होगा? तो सरवर का तत्सम सरोवर है। सरवर का तत्सम शब्द सरोवर है। इसके अलावा सूत का तत्सम क्या होगा? तो सूत का तत्सम शब्द सूत्र होता है। सूत का तत्सम सूत्र हो जाता है। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं। अगला पॉइंट है सूरज। सूरज क्या है? एक तद्भव शब्द है और सूरज का तत्सम क्या हो जाएगा? सूर्य हो जाएगा। शोध, शोध क्या है? शोध एक तद्भव शब्द है और शोध का तत्सम क्या होता? सुगंध होता। शोध का जो है तत्सम शब्द सुगंध हो जाएगा। सुहाग एक तद्भव शब्द है और सुहाग का तत्सम सौभाग्य होता है। सुहाग का तत्सम शब्द सौभाग्य। सुघड़ एक तद्भव शब्द है और सुघड़ का तत्सम क्या होता है? सुघट्ट होता है। सुघड़ का तत्सम शब्द सुघट्ट हो जाएगा। सितार का तत्सम क्या होगा? सप्ततार। सितार का तत्सम सप्ततार हो जाएगा। साढ़े एक तद्भव शब्द है और साढ़े का जो है तत्सम क्या होता है? सार्ध हो जाता है। साढ़े का तत्सम सार्ध होता है। साई का तत्सम क्या होगा? तो साई का तत्सम जो है स्वामी हो जाएगा। साई का तत्सम शब्द स्वामी हो जाएगा। इसके अलावा साझ एक जो है तद्भव शब्द है और साझ का तत्सम साय या संध्या, साय या संध्या हो जाएगा। सौंप एक तद्भव शब्द है। सौंप का तत्सम क्या होगा? समर्पय। क्या हो जाएगा? समर्पय हो जाएगा। इसके अलावा सुथरा, सुथरा एक तद्भव शब्द है और सुथरा का तत्सम क्या होता है? सुस्थिर हो जाएगा। सुथरा का तत्सम सुस्थिर हो जाएगा। इसके अलावा सीधा एक तद्भव शब्द है और सीधा का तत्सम क्या होता है? सिद्ध। सीधा का तत्सम जो है सिद्ध हो जाता है। साथ का तत्सम क्या होता है? तो साथ का तत्सम जो है सार्थ होता है, सार्थ। इसके अलावा साझा का तत्सम क्या होगा? तो साझा का तत्सम जो है ये हो जाता है आ, सांस। यहां देखिए छोटा सा, इसके अलावा बड़ा सा, तो सांस। इसके अलावा जो है ये सलोना, सलोना एक तद्भव शब्द है और सलोना का तत्सम क्या हो जाता है? सलावन्य, सलावन्य हो जाएगा। चलिए अगला देख लेते हैं। शयाना एक जो है तद्भव शब्द है और शयाना का तत्सम क्या होता है? संज्ञान। शयाना का जो है तत्सम संज्ञान हो जाएगा। समझ का तत्सम क्या होगा? तो सनबुद्धि, समझ का तत्सम सनबुद्धि होगा। सत्तू एक जो है तद्भव शब्द है और सत्तू का तत्सम क्या होगा? सक्तु। क्या हो जाता है? सक्तु हो जाता है। अगला देख लेते हैं। आ, समेटना एक तद्भव शब्द है और समेटना का तत्सम क्या होता है? समावर्तन हो जाता है, समावर्तन।
सत्रह एक तद्भव शब्द है और सत्रह का तत्सम क्या होता है? सप्तादश, सप्तादश हो जाएगा। सणसी, सणसी क्या है? सणसी एक तद्भव शब्द है और सणसी का तत्सम क्या होगा? तो संदशिका, क्या हो जाता है? संदशिका हो जाता है। तो ये थोड़ा सा कठिन है लेकिन इसको जो है आ, समझना है। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं। सगा एक तद्भव शब्द है और सगा का तत्सम क्या होगा? सौवक हो जाएगा। चलिए अगला देखिए, सताना। सताना का तत्सम क्या होगा? तो सताना का तत्सम जो है संतापन होगा। सताना का तत्सम शब्द संतापन होता है। सहेली का तत्सम क्या है? तो सहेली का तत्सम सहेलनी है। सहेली का तत्सम जो है सहेलनी हो जाएगा। साण का तत्सम क्या होता है? शंड होता है। साण का जो है तत्सम शंड हो जाता है। इसके अलावा सोता एक तद्भव शब्द है और सोता का तत्सम स्रोत है। क्या हो जाता है? सोता का तत्सम स्रोत हो जाता है। साली का तत्सम क्या होगा? तो साली का तत्सम श्याली हो जाता है। साली एक तद्भव है और श्याली तत्सम है, तो शाली का जो है, साली का तत्सम श्याली हो जाता है। ससुर का तत्सम क्या होगा? तो ससुर का तत्सम जो है श्वसुर हो जाता है, श्वसुर। सांस का तत्सम क्या होगा? तो सांस ये लेने वाला, सांस जो हम लोग लेते हैं इसका है, तो सांस का जो है श्वास हो जाता है। इसके अलावा जो है आ, सुई का तत्सम क्या होगा? तो सुई का तत्सम जो है सूचिका या सूची होता है, सूचिका या सूची हो जाता है। सत्तासी, सत्तासी का जो है तत्सम क्या होगा? सप्ताशीत होता है। सत्तासी का तत्सम सप्ताशीत होता है। ससुराल का तत्सम क्या होता है? तो श्वसुराल, स्वसुराल हो जाता है। सपूत का तत्सम सुपुत्र होता है। सपूत का तत्सम जो है सुपुत्र हो जाता है। सणसी जो है, सणसी का तत्सम क्या होगा? तो संदशिका, अभी जो है रिपीट हो गया ये, तो संदशिका हो जाएगा सणसी का। सांवला का तत्सम जो है, सांवला का तत्सम श्यामल होगा। सांस, सांस का जो है तत्सम क्या होगा? तो स्वश्री, क्या हो जाता है? स्वश्री हो जाता है। ये सांस कौन सा है? ये रिश्ते वाला सांस है। और वो जो श्वास था, ये श्वास जो तत्सम था, वो सांस का जो सांस हम लोग लेते हैं वो ऑक्सीजन, उसकी बात थी। तो दोनों में थोड़ा सा समझना है। चलिए अगला देखिए, अगला जो है सौ का तत्सम क्या होगा? तो सौ का तत्सम जो है सत होता है, शत। सौ का तत्सम जो है सत हो जाता है। चलिए, सिंगार का तत्सम क्या होगा? तो सिंगार का जो है तत्सम ये श्रृंगार होता है। श्रृंगार का जो है तत्सम श्रृंगार हो जाएगा। सीख का तत्सम शिक्षा होता है, सीख का तत्सम शिक्षा। सुअर का तत्सम शूकर है, सुअर का तत्सम शब्द शूकर है। सियार का तत्सम क्या होगा? तो सियार का तत्सम श्रृंगाल है, सियार का तत्सम श्रृंगाल। सूखा का तत्सम शुष्क होता है, सूखा का तत्सम जो है शुष्क हो जाएगा। सोंठ का तत्सम शब्द क्या होता है? सुष्ठी।
सोंठ का जो है तत्सम सुष्टि होता है। सेज का जो है तत्सम सैया होता है। सेज का तत्सम शब्द क्या हो जाएगा? तो शैया हो जाएगा। अगला देखिए सींग। सींग का तत्सम क्या होगा? तो श्रृंग हो जाएगा। सींग का तत्सम श्रृंग होता है। सुआ का तत्सम क्या होगा? तो शुक। सुआ का तत्सम जो है सुक होता है। सोना या शून्य, सोना या शून्य का तत्सम क्या होगा? तो शून्य हो जाएगा। शून्य, यहाँ बड़ा सा है, देखिएगा इसको। सोना या शून्य का तत्सम क्या हो जाता है? शून्य हो जाता है। सेठ का तत्सम क्या होगा? तो श्रेष्ठ होगा। सोहन का तत्सम जो है शोभन हो जाएगा। सोहन का तत्सम जो है शोभन हो जाएगा। सेम, सेम का तत्सम क्या होगा? तो शिम्बा। सेम का तत्सम शिम्बा हो जाएगा। सिख, सिख का जो है तत्सम क्या होगा? तो सिख का तत्सम शिष्य हो जाएगा। सिख का तत्सम जो है शिष्य हो जाएगा। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं। अगला पॉइंट है साला। साला जो है, साला का तत्सम क्या हो जाता है? श्यालक। साला का श्यालक हो जाता है। चलिए अगला देख ले। और साली का क्या था? श्याली था। साली का श्याली और साला का श्यालक। चलिए साड़ी का तत्सम साटी। सा, साड़ी का जो है तत्सम शब्द क्या हो जाता है? तो साटी हो जाता है। शनिचर एक तद्भव शब्द है और शनिचर का तत्सम क्या होगा? शनैश्चर। क्या हो जाता है? शनैश्चर हो जाता है। शनैश्चर, यह देखिए बड़ा सा है, शनैश्चर हो जाता है। सिंह का तत्सम क्या होगा? तो शार्दूल। सिंह का तत्सम शब्द जो है ये शार्दूल होता है। चलिए अगला देखिए सिंघाड़ा। सिंघाड़ा एक तद्भव शब्द है और सिंघाड़ा का जो है तत्सम क्या होगा? श्रृंगाटक हो जाता है। सिंघाड़ा का तत्सम क्या हो जाएगा? श्रृंगाटक हो जाता है। चलिए साढ़ू। साढ़ू का जो है तत्सम क्या होगा? तो साढ़ू का तत्सम जो है श्यालीवाट हो जाएगा, श्यालीवाट। सीढ़ी का तत्सम क्या होगा? तो सीढ़ी का तत्सम जो है श्रेणी हो जाता है, श्रेणी। सराध, सराध जो है एक तद्भव शब्द है और शराध का जो है तत्सम क्या होगा? तो शराध का तत्सम जो है श्राद्ध हो जाता है, श्राद्ध। अगला देख लेते हैं शाही। शाही एक तद्भव शब्द है और शाही का तत्सम क्या होगा? तो शाही का तत्सम जो है शल्यकी, क्या हो जाता है? शल्यकी हो जाता है। सलाई एक तद्भव शब्द है और शलाई का तत्सम क्या होता है? शलाका। सलाई का जो है तत्सम शलाका। सलाई क्या है? तद्भव है और शलाका क्या है? तत्सम है। सकना, सकना क्या है? एक तद्भव शब्द है और शकना का जो है तत्सम क्या होगा? शक्यते। सकना एक तद्भव है और सकना का तत्सम शक्यते हो जाएगा। सफेद का तत्सम क्या होगा? तो श्वेत। सफेद का तत्सम श्वेत हो जाएगा। शीश का तत्सम क्या होगा? शीर्ष। शीश एक तद्भव है और शीर्ष तत्सम है। सांवला का तत्सम क्या होगा? तो श्यामल। सांवला का तत्सम श्यामल होता है, श्यामल। सुन, सुन का जो है तत्सम क्या होगा? तो सुन का तत्सम जो है श्रृणु हो जाएगा, श्रृणु।
अगला देख लेते हैं, अगला पॉइंट है आ, शाकल। शाकल एक जो है तद्भव शब्द है और शाकल का तत्सम क्या होगा? श्रृंखला। साकल का जो है तत्सम क्या हो जाएगा? तो श्रृंखला हो जाएगा। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं। सामन। सामन एक जो है तद्भव शब्द है और शामन का जो है तत्सम क्या हो जाएगा? श्रावण। सामन का तत्सम श्रावण हो जाएगा। सौरी। सौरी जो है एक तद्भव शब्द है और सौरी का तत्सम क्या होगा? प्रसूति गृह। प्रसूति गृह हो जाता है। साग एक तद्भव शब्द है और साग का तत्सम क्या होगा? शाक। शाक होता है। हा वर्ण से आने वाले कुछ महत्वपूर्ण तद्भव और तत्सम है, इसको देख लेते हैं। देखिए हाड़ी। हाड़ी जो है एक तद्भव शब्द है और हाड़ी का तत्सम क्या होता है? हंडी होता है। हाड़ी का तत्सम हंडी होता है। हरस। हरस क्या है? तद्भव शब्द है और हरस का तत्सम क्या होता है? हर्ष हो जाता है, हर्ष। हल्दी का तत्सम क्या होगा? तो हरिद्रा। हल्दी का तत्सम क्या हो जाएगा? हरिद्रा हो जाएगा। हाथ का तत्सम क्या होगा? तो हस्त हो जाता है। हाथ का तत्सम हस्त होता है। हंसी का तत्सम हास्य। हंसी का जो है तत्सम शब्द हास्य होता है। होली का तत्सम क्या होता है? होली का तत्सम जो है होलिका होता है, होलिका। अगला देख लेते हैं हाट। हाट एक तद्भव शब्द है और हाट का तत्सम क्या होता है? हट होता है। हाट का जो है तत्सम हट हो जाता है। हरा का तत्सम क्या होता है? तो हरा का तत्सम जो है हरित होता है। हरा का तत्सम हरित हो जाएगा। हथिनी एक तद्भव शब्द है। हथिनी का तत्सम हस्तिनी होता है। हथनी का जो है तत्सम क्या हो जाता है? तो हस्तिनी हो जाता है। इसके अलावा हिया। हिया जो है एक तद्भव शब्द है और हिया का तत्सम क्या होता है? हृदय हो जाता है। हिंडोला। हिंडोला एक तद्भव शब्द है। हिंडोला का जो है तत्सम क्या हो जाएगा? हिंदोला हो जाएगा, हिंदोला। हाथी का जो है तत्सम क्या होगा? तो हाथी का तत्सम जो है हस्ती हो जाता है। हाथी का तत्सम हस्ती हो जाता है। चलिए अगला पॉइंट देख लेते हैं। अगला पॉइंट है हीरा जो है एक तद्भव शब्द है। हीरा का तत्सम क्या हो जाएगा? हीरक। हीरा का तत्सम जो है हीरक हो जाएगा। इसके अलावा जो है हिलना। हिलना क्या है? तद्भव है। तो हिलना का तत्सम हिलन होता है। हिलना का जो है तत्सम क्या होता है? हिलन होता है। हरण का तत्सम क्या होगा? हरितकी। हरण का तत्सम हरितकी हो जाएगा। हड्डी का तत्सम शब्द क्या होगा? तो हड्डी का तत्सम अस्थि होता है। हड्डी का तत्सम जो है अस्थि हो जाता है। हिंग एक तद्भव शब्द है और हिंग का तत्सम क्या हो जाता है? हिंगू। हिंग का तत्सम हिंगू होता है।
हार का तत्सम शब्द क्या होता है? तो हार का तत्सम जो है हारी होता है। हार का तत्सम हारी होता है। हिंदी का तत्सम क्या हो जाएगा? तो सिंधी। हिंदी का तत्सम सिंधी हो जाता है। हुलास एक तद्भव शब्द है और हुलास का तत्सम क्या होता है? उल्लास होता है। हुलास का तत्सम शब्द जो है उल्लास हो जाएगा। यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। यदि आपको सारे जो है तत्सम तद्भव के पीडीएफ चाहिए तो आप जो है टेलीग्राम पर Arshad Sir G.K सर्च करके उसे आप ज्वाइन कर लें। आपको एक साथ तत्सम तद्भव के सारे पीडीएफ वहीं पर मिल जाएंगे। अगले पार्ट में फिर हम लोग मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।